दोस्तों नमस्कार, आज बात करूंगा इंडिया के पांच बड़े Scams के बारे में। जी नहीं, harshad mehta scam इन Scams में शामिल नहीं है। जो स्कैम मैं आपको बताने वाला हूं उन Scams के आगे harshad mehta scam एक छोटा सा बच्चा है, छुटभैया है, कुछ भी नहीं है। आज की वीडियो में मजा आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। उल्टा काउंटडाउन हम शुरू करेंगे और लास्ट में देखेंगे सबसे बड़ा स्कैम क्या है हमारे देश में। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। शुरू करता हूं आज की इस वीडियो को बिना समय गवाए। ipl scam या lalit modi scam आप इसको कह सकते हैं। देखिए दोस्तों, क्रिकेट को लेकर हमारे देश में बहुत यूनिटी है। जब बात क्रिकेट की आ जाती है ना ही तो हम धर्म देखते हैं ना ही जात देखते हैं, हम सब यूनाइट हो जाते हैं। इसी जुनून को देखते हुए 2008 में आईपीएल को लॉन्च किया गया। लेकिन इस आईपीएल को लॉन्च करने के पीछे भी बहुत बड़ी कहानी है। कहानी जानने से पहले हम जिसने ये स्कैम किया उसके बारे में जानते हैं। ललित मोदी उन्नीस सौ तिरसठ में दिल्ली में पैदा हुए और यूएस चले गए वो इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की पढ़ाई करने के लिए। उनका बिहेवियर और उनके काम करने के तरीके बिल्कुल अलग थे, बिल्कुल बेकार थे, बिल्कुल वाहियात थे। उन्हीं वाहियात तरीकों के चलते उन्हें उन्नीस सौ पिचासी में यूएस में गिरफ्तार कर लिया गया और उन पर इल्जाम लगाया गया कोकीन ट्रैफिकिंग का और सेकंड डिग्री किडनैपिंग का। उन्नीस सौ छियासी में उसने यूएस कोर्ट से परमिशन मांगी कि मेरी खराब हेल्थ के चलते मुझे इंडिया जाना है, मेरा इंडिया जाना काफ़ी ज़रूरी है, और उसे परमिशन मिल भी गई। इंडिया आने के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में उसने अपना खुद का बिजनेस चालू किया, मोदी एंटरटेनमेंट नेटवर्क। जो भी इंटरनेशनल इवेंट्स होते या स्पोर्ट्स इवेंट होते, कुछ भी होता, वो इंडिया के लोगों को वो दिखाने लग गया अपने इस नेटवर्क के थ्रू। उसने कुछ international sports channel, entertainment channel के साथ पार्टनरशिप की और उस टाइम पर उसकी जो बड़ी पार्टनरशिप थी, जो नॉन पार्टनरशिप थी, वो थी वॉल्ट डिज्नी के साथ। दस साल की पार्टनरशिप मोदी ने डिज्नी के साथ की। लेकिन उसका काम करने का तरीका इतना बेकार था कि जिसने भी एक बार उसके साथ बिजनेस किया वो दोबारा कभी भी उसके साथ पार्टनरशिप में नहीं आया। ललित मोदी एक बात से काफी वाकिफ था कि इंडिया में क्रिकेट को लेकर, स्पोर्ट्स को लेकर काफी जुनून है, लोग पागल हैं इसके पीछे। और उसने यूएस में भी प्राइवेट स्पोर्ट्स लीग देखे थे, फुटबॉल स्पोर्ट्स लीग देखे थे, बास्केटबॉल स्पोर्ट्स लीग देखे थे। तो उसने सोचा क्यों ना कि इसी तरह का लीग क्रिकेट का भी इंडिया में लॉन्च किया जाए। तो उन्नीस सौ पचानवे में ललित मोदी इस आइडिया के साथ बीसीसीआई के पास गया, लेकिन वो बीसीसीआई को कन्विंस नहीं कर पाया। लेकिन ललित मोदी के सिर पर जुनून सवार था कि नहीं, मुझे ये काम करना है। अब उसने दिमाग लगाया कि जब तक मैं खुद बीसीसीआई में नहीं आ जाता, जब तक मैं खुद किसी पावरफुल पोजीशन पर नहीं चला जाता, तब तक ये पॉसिबल नहीं होगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में उसने हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन को ज्वाइन किया। दो हज़ार चार में उसे पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन का वाइस प्रेसिडेंट भी बना दिया गया और कुछ ही महीने बाद उसे राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का प्रेसिडेंट बना दिया गया। दो हज़ार पाँच में फाइनली, फाइनली ललित मोदी को बीसीसीआई का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया।
अब ललित मोदी ने बीसीसीआई को यानी क्रिकेट को कमर्शलाइज करना शुरू कर दिया, स्पॉन्सरशिप देनी शुरू कर दी, जर्सी पर ब्रांड्स का नाम आएगा, उनसे पैसा आएगा। इस तरीके से ललित मोदी ने काम करना शुरू किया और उसके काम करने के तरीकों से बीसीसीआई को काफी फायदा भी हुआ। लाखों करोड़ों रुपए का रेवेन्यू बीसीसीआई ने ललित मोदी के अंडर जनरेट किया। अब ललित मोदी की इमेज बीसीसीआई में काफी अच्छी हो गई थी और एक वो पावरफुल पोजीशन पर भी पहुंच गया था। फाइनली उसने 2008 में आईपीएल को लॉन्च किया। आईपीएल लॉन्च होते ही जंगल में जैसे आग फैल जाती है, ऐसे ही हमारे देश में आईपीएल का जुनून फैल गया। अच्छे से अच्छा प्लेयर इस लीग में खेलना चाहता था। बड़े-बड़े बिजनेसमैन जैसे मुकेश अंबानी, बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान, प्रीति जिंटा, इन्होंने इस प्रीमियर लीग में पैसे डालने शुरू कर दिए। देखते ही देखते आईपीएल पूरी दुनिया का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स लीग हो गया, जिसकी नेटवर्थ थी 4 बिलियन डॉलर। लेकिन 2010 में ललित मोदी को आईपीएल से हटा दिया गया और उसे भारत छोड़कर लंदन भागना पड़ गया। क्या हुआ था ऐसा? ललित मोदी ने आईपीएल में नेपोटिज्म करना शुरू कर दिया। आईपीएल से रिलेटेड जो भी प्रॉफिटेबल डील थी वो अपने फैमिली, फ्रेंड्स, अपने दोस्त, अपने सगे संबंधियों को देनी शुरू कर दी। सीबीआई ने जब इसकी जांच की तो ललित मोदी के ढेर सारे स्कैम सामने आए। जैसा कि मैंने आपको बताया, लाखों करोड़ों रुपए की डील जो वो जानता था कि हाँ इसमें प्रॉफिट होना, वो अपने सगे संबंधियों को दे दी। राजस्थान रॉयल्स के जो प्रॉफिटेबल एसेट्स थे वो अपने ब्रदर इन लॉ को दे दिए। अंदर की इंफॉर्मेशन लीक करता गया जिससे उसको हजारों करोड़ों रुपए का फायदा हुआ। फाइनली 2015 में ललित मोदी के खिलाफ नॉन बेलेबल वारंट इशू कर दिया और उसे देश छोड़कर लंदन भागना पड़ा। चौथा स्कैम है satyam scam. ये काफी इंटरेस्टेड है। 1987 में राजू ब्रदर्स ने styam computers की स्थापना की। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे तक इनकी company BSE Bombay stock exchange पर लिस्ट कर गई और 2001 में न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज पर भी इनकी कंपनी को देखा गया। styam computers इतनी फास्टली ग्रो कर रहा था जिसका कोई हिसाब नहीं था। देखते ही देखते दुनिया की 5 बड़ी आईटी कंपनीज में styam computers का नाम आया। उनको ढेर सारे अवार्ड भी दिए गए। हैदराबाद बेस्ड ये कंपनी थी और उन दिनों रियल एस्टेट भी हैदराबाद में काफ़ी ग्रो कर रहा था। इन दो भाइयों में से एक भाई राजू था, उसका काफ़ी इंटरेस्टेड था रियल एस्टेट में। तो उसने देखा कि जो प्रॉफिट इस styam कंप्यूटर से हो रहा है मैं उससे क्यों ना ज़मीन खरीदनी शुरू कर दूं। तो उसने दो कंपनीज की स्थापना की, मात्यास प्रॉपर्टीज और मात्यास इंफ्रास्ट्रक्चर। बेसिकली ये सत्यम का ही उल्टा है, जब आप सत्यम को उल्टा पढ़ेंगे तो वो मात्यास पढ़ा जाएगा। अब राजू ने काफ़ी एग्रेसिवली प्रॉपर्टियां खरीदनी शुरू कर दी, लाखों करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टियां राजू खरीदता। जब उसकी पैसे की भूख बढ़ने लगी कि हाँ मुझे अब और पैसा चाहिए, तो राजू ने क्या किया, जो styam computers की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स थी उनके साथ उसने छेड़छाड़ करनी शुरू कर दी। छेड़छाड़ कैसे की, जैसे मान लीजिए कंपनी को प्रॉफिट हुआ 200 करोड़ का और वो दिखा रहा है 1000 करोड़ का। फेक प्रॉफिट उसने शो करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से satyam computers के जो शेयर प्राइसेस थे वो काफी एग्रेसिवली बढ़ते चले गए। जैसे ही उनके शेयर के प्राइसेस बढ़ते चले गए, satyam computers ने अपने शेयर बेचना शुरू कर दिए और उन शेयर से जो पैसा आता था उससे राजू एग्रेसिवली प्रॉपर्टी खरीद रहा। राजू ने 365 कंपनियां एस्टेब्लिश कर दी कि हाँ ये मेरी कंपनीज है और मैं इनके नाम से प्रॉपर्टी खरीद रहा हूं। उनके फार्म में काम करने वाले वर्कर्स, उसके सगे संबंधी, उनके नौकरों को उसने इन 365 कंपनीज का डायरेक्टर बना दिया। अब राजू का लालच बढ़ता ही जा रहा था और बढ़ता ही जा रहा था। अब राजू ने क्या किया कि कंपनी की फेक सेल दिखानी शुरू कर दी कि देखो हमारी कंपनी की इतनी सेल हो रही है। फेक इनवॉइसेस उसने दिखाने शुरू कर दिए, फेक बिल दिखाने शुरू कर दिए कि हमारे इतने कंप्यूटर बिक रहे हैं, हमारे इतने प्रोडक्ट बिक रहे हैं। अब फेक सेल तो दिखा दिया, प्रॉफिट कहां से दिखाए? तो प्रॉफिट दिखाने के लिए उसने फेक बैंक स्टेटमेंट्स भी लोगों को दिखाए कि देखो मेरे बैंक में इतना पैसा पड़ा है, मेरे बैंक में इतना पैसा पड़ा है। अब उसका कारण क्या हुआ, फिर से उनके शेयर की प्राइसेस लगातार बढ़ती चली गई। अब कई साल तक राजू ऐसे फेक प्रॉफिट और इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के साथ छेड़छाड़ करता रहा, जिसकी वजह से इन्वेस्टर काफी अट्रैक्ट हुए और कई लोगों ने कई हजार करोड़ रुपए satyam computers में लगाने शुरू कर दिए। अब फेक प्रॉफिट और एक्चुअल प्रॉफिट के बीच काफी बड़ा गैप हो गया था। 2008 में आपको याद होगा मंदी का दौर आया था, रिसेशन का दौर आया था। उस दौर में प्रॉपर्टीज के रेट बिल्कुल घट गए और राजू का जो प्लान था कि मैं फेक प्रॉफिट और एक्चुअल प्रॉफिट के बीच का जो गैप है, जो मैं जो मैं जमीन बेचकर पूरा करूंगा, वो फेल हो गया क्योंकि मंदी का दौर आ गया और प्रॉपर्टीज के रेट बिल्कुल ही नहीं रहे। अब राजू ने क्या दिमाग लगाया, जैसा मैंने आपको बताया वो मात्यास प्रॉपर्टी और मात्यास इंफ्रास्ट्रक्चर वो उसी की कंपनी थी, वो उसी की कठपुतलियां थी। तो राजू ने क्या दिमाग लगाया कि क्यों ना मैं इन कंपनीज को खरीद लूं और लोगों को ये दिखा दूं कि जो ये गैप है, जो ये पैसा है, ये हमने ये जो मात्यास प्रॉपर्टीज है और मात्यास इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको खरीदने में लगा दिया, ताकि लोगों को ये ना लगे कि हाँ ये भाई इतना पैसा, ये जो फेक पैसा है ये कहाँ गया, क्योंकि कंपनी तो वो दोनों भी उसके घर की ही थी। तो वो पैसा उसने वहां शो करने की कोशिश की और इस डील को साइन भी कर लिया बिना अपने इन्वेस्टर से पूछे। अब जो satyam कंप्यूटर के इन्वेस्टर्स थे उनको ये बात पसंद नहीं आई और satyam कंप्यूटर के शेयर प्राइसेस काफी नीचे गिरने शुरू हो गए। इतना लॉस देखकर राजू ने मजबूरी में इस डील को कैंसिल करना पड़ा। अब राजू के पास कोई भी चारा नहीं था कि वो उस गैप को फिल करे जो एक्चुअल प्रॉफिट और फेक प्रॉफिट के बीच था। दोस्तों मैं आपको बताऊं, वो जो एक्चुअल प्रॉफिट और फेक प्रॉफिट के बीच गैप था वो 7000 करोड़ का गैप था। फाइनली 7 जनवरी 2009 को राजू ने कन्फेस किया कि हाँ मैंने satyam कंप्यूटर की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के साथ छेड़छाड़ की है और एक्चुअल प्रॉफिट और फेक प्रॉफिट के बीच 7000 करोड़ का गैप है। और 2 दिन बाद ही यानी 9 जनवरी 2009 को राजू को गिरफ्तार कर लिया गया।
बीस हजार करोड़ का ये स्कैम है। उन्नीस सौ बानवे में जब harshad mehta scam चल रहा था तो उसी के साथ साथ एक स्कैम और हमारे देश में पनप रहा था, अब्दुल करीम तेलगी। काफ़ी छोटी उम्र में जब वो थे, उनके पिताजी की डेथ हो गई, तो अपनी रोजी रोटी चलाने के लिए उसने स्टेशन पर फल फ्रूट बेचना शुरू कर दिया। फल अपनी स्कूलिंग और ग्रेजुएशन को पूरा किया। तेलगी के ड्रीम्स काफ़ी बड़े थे। तेलगी ने एक ट्रैवल एजेंसी के लिए काम करना शुरू किया as a travel agent. Telgi को फेक डॉक्यूमेंट्स के सिलसिले में गिरफ्तार कर लिया गया और उसे पहली बार जेल हुई। जेल में उसकी मुलाकात हुई रतन सोनी से। मतलब ये मानते हैं कि जितना जिम्मेदारी स्कैम के लिए तेलगी है उतना ही रतन सोनी है। जो भी ये स्कैम हुआ ये रतन सोनी ने ही तेलगी को सिखाया था। स्कैम क्या था वो मैं आपको बताता हूं। पहले ये बता देता हूं ये रतन सोनी कौन है। रतन सोनी स्टॉक मार्केट में काम करता था और ये एक्सपर्ट था जाली डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। कोई भी डॉक्यूमेंट बनाना हो उसका फेक, कोई भी फेक डॉक्यूमेंट बनाना हो तो रतन सोनी इस काम में एक्सपर्ट था। उसकी मुलाकात हुई तेलगी से। रतन सोनी ने तेलगी को सिखाया कि जाली डॉक्यूमेंट्स कैसे बनाए जा सकते हैं, कैसे आप पुलिस से बच सकते हैं, कैसे आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की हूबहू कॉपी बना सकते हैं। तेलगी अब जेल से बाहर आया और तेलगी ने जो स्टैम्प पेपर्स होते हैं ना, इस तरह के दिखने वाले postal stamp, revenue stamp, judicial and non judicial stamps, इनका काफी काम होता है। ये काफी यूजफुल होते हैं कोर्ट में, बैंक्स में, हर जगह इनका यूज होता है। तो तेलगी ने क्या किया, तेलगी ने क्या किया, इन पोस्टल स्टैम्प्स की इंक मिटानी शुरू कर दी। जो भी इस पर लिखाई होती है उसको मिटाया, उसको दोबारा नया करके तेलगी ने इनको बेचना शुरू कर दिया। इंडिया सिक्योरिटी प्रेस 1990 में, जहां ये revenue stamp, postal stamp, judicial and non judicial stamps जहां ये प्रिंट होते हैं, तेलगी ने क्या किया, वहां के ऑफिशियल से जो वहां पर काम करते थे उनको रिश्वत देनी शुरू कर दी। अब जो भी प्रिंटिंग मशीन होती है जो इन पोस्टल स्टैम्प्स को या इन स्टैम्प्स को प्रिंट करती है, वो खराब हो जाने के बाद उसको डिसमेंटल करके उसकी ऑक्शन करी जाती है। तो जिन्हें तेलगी ने रिश्वत दी थी उन्होंने किसी ना किसी तरह जुगाड़ करके वे जो प्रिंटिंग मशीन्स थी वो, वो तेलगी को लाकर दे दी और अब तेलगी ने स्टैम्प्स छापने शुरू कर दिए। अब बात यह थी, सप्लाई तो इन स्टैम्प्स की बढ़ गई थी लेकिन डिमांड तो उतनी ही थी। जो ऑफिशियल इंडिया सिक्योरिटी प्रेस में काम करते थे उन्होंने क्या किया, हजारों स्टैम्प फेक एड्रेसेस पर डिस्पैच कर दिए। यानी आप एक तरीके से कह सकते हैं ओरिजिनल जो स्टैम्प्स थी ना उनकी सप्लाई रोक दी और फेक स्टैम्प्स की सप्लाई बढ़ गई। अब तेलगी ने देश भर में इन स्टैम्प्स को बेचना शुरू कर दिया। तेलगी के 350 एजेंट्स थे, 18 राज्य और 70 शहरों में तेलगी के ये एजेंट्स इन स्टैम्प्स को बेच रहे थे, बैंकों को, इंश्योरेंस कंपनीज को और ढेर सारी जगह तेलगी के ये स्टैम्प्स बिकने शुरू हो गए। उन्नीस सौ पचानवे में मुंबई पुलिस ने तेलगी की एक टीम को पकड़ा जो फेक पोस्टल स्टैम्प्स को बेच रही थी, लेकिन तेलगी अब तक इतना बड़ा हो चुका था कि उसने रिश्वत दी पुलिस को ढेर सारी और उन अपने एजेंट्स को छुड़वा लिया और तेलगी पर कोई भी केस नहीं। तेलगी ने अब इतना पैसा कमा लिया था कि बड़े बड़े पुलिस ऑफिसर्स उसके साथ उठते बैठते थे, पॉलिटिशियंस। अब उसके पास इतना पैसा था कि वो बॉलीवुड फिल्म्स में, टीवी सीरियल्स में उसने फंडिंग करनी शुरू कर दी। फाइनली 2001 में कर्नाटक पुलिस ने अब्दुल करीम तेलगी को अरेस्ट किया, पूरे देश से 400 करोड़ फेक प्रिंटेड स्टैम्प्स को रिकवर किया और अरेस्ट होने के बाद अब्दुल करीम तेलगी को नार्को टेस्ट से भी गुजरना पड़ा और उस नार्को टेस्ट में उसने बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस का नाम लिया। कोर्ट ने तेलगी पर 202 करोड़ का फाइन लगाया गया, लेकिन 2017 में तेलगी ऑर्गन फेलियर की वजह से इस दुनिया से ही हमेशा के लिए चला गया। सभी जानते हैं 2010 में हमारे देश में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे। इकहत्तर देशों से अलग-अलग प्लेयर पार्टिसिपेट करने हमारे देश में आने वाले थे। 12 दिन तक ये गेम चलने वाले थे। 12 बिलियन का बजट सरकार की तरफ से रिलीज किया गया टू बिल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर। 12 बिलियन का बजट सरकार ने बनाया इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए, स्टेडियम्स को सुधारने के लिए, रोड्स को अच्छा करने के लिए, मेट्रो को कनेक्ट करने के लिए, जो प्लेयर्स हैं उनको अच्छी फैसिलिटीज मिले, देश में टूरिस्ट डेस्टिनेशंस को डेवलप करने के लिए एक स्पेशल विलेज बनाया गया, गेम विलेज, जहां पर यह पूरा स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज होगा। कॉमनवेल्थ कमेटी बनाई गई जिसका चेयरमैन बनाया गया सुरेश कलमड़ी को, और यही असली स्कैमस्टर है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ढेर सारा पैसा सरकार की तरफ से दिया गया कि भाई आप इंफ्रास्ट्रक्चर बनाओ, अच्छे फैसिलिटीज प्लेयर के लिए आप डेवलप करो, लेकिन जो भी पैसा मिला उसका आधा पैसा ही इन लोगों ने इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग के लिए लगाया। माना यह जाता है कि यह स्कैम देश के सबसे बड़े स्कैमों में से एक है। इस स्कैम की वैल्यू थी सत्तर हजार करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, जो पैसा सरकार की तरफ से दिया गया वो सही जगह पर लगाया ही नहीं गया। अब बात करता हूं देश के सबसे बड़े स्कैम 2G spectrum scam की। 2007 में ए राजा को टेलीकॉम मिनिस्टर बनाया गया और 2007 में ही 2G spectrum की टेलीकॉम स्पेक्ट्रम की अलॉटमेंट होनी थी। अब ये टेलीकॉम स्पेक्ट्रम है क्या, ज़्यादा डीप में ना जाते हुए मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बता देता हूं। टेलीकॉम स्पेक्ट्रम का मतलब यह है कि एक तरीके की परमिशन है सरकार की तरफ से कि आप इंटरनेट चला सकते हैं, लैंडलाइन की तारें बिछा सकते हैं। एक नेटवर्क बनाने के लिए आपको सरकार से परमिशन लेनी होगी। 2G spectrum की अलग परमिशन होगी, 3G की अलग होगी, 4G की अलग होगी। तो ये टेलीकॉम स्पेक्ट्रम है। 25 दिसंबर 2007 को सरकार ने प्रेस नोट जारी कर दिया कि टेलीकॉम स्पेक्ट्रम की अलॉटमेंट होनी है, जो भी कंपनीज इंटरेस्टेड हैं वो अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर दें। पाँच सत्तर कंपनीज ने अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर दी। 2 नवंबर 2007 को मनमोहन सिंह जी ने टेलीकॉम मिनिस्ट्री को एक लेटर लिखा और कहा कि ये जो अलॉटमेंट होगी 2G spectrum की, ये फेयर होनी चाहिए, इसमें कोई धांधलेबाजी, कोई चीटिंग नहीं होनी चाहिए। 22 नवंबर 2007 को फाइनेंस मिनिस्ट्री ने फिर से टेलीकॉम मिनिस्ट्री को लेटर लिखा कि आपने जो अलॉटमेंट इस 2G spectrum की की है, उस अलॉटमेंट के तरीके से हमें काफ़ी परेशानी है। अब वो तरीका क्या था? देखिए, कोई भी चीज़ होती है उसको तीन तरीके से बेचा जा सकता है। पहला तरीका होता है पहले आओ पहले पाओ, जो पहले आएगा उसको वो चीज़ दे दी जाएगी। दूसरा तरीका होता है ऑक्शन का, कि जो भी ऊंचा दाम लगाएगा उसको वो चीज़ दे दी जाएगी। और तीसरा तरीका होता है कि सरकार उस चीज़ का एक प्राइस तय कर देती है कि इतना प्राइस जो कंपनी पे कर देगी उसको ये चीज़ दे दी जाएगी। इस 2G spectrum की अलॉटमेंट के लिए सरकार ने चुना पहला तरीका, पहले आओ पहले पाओ। सरकार ने एक डेट बता दी कि भाई इस डेट को जो पहले आएगा उसको ये अलॉटमेंट दे दी जाएगी, उसको ये अलॉट कर दिया जाएगा। लेकिन जो वो अलॉटमेंट की डेट थी उसको सरकार पता नहीं क्यों बार बार आगे शिफ्ट करती गई, आगे शिफ्ट करती गई। अब कंपनी को ये लगने लग गया कि इसमें कुछ धांधलेबाजी हो रही है, सरकार इस डेट को बार बार आगे शिफ्ट कर रही है, इसमें कुछ स्कैम है। और वो स्कैम सच में हुआ। टेलीकॉम मिनिस्टर ने अपने सगे संबंधियों को उस 2G spectrum की अलॉटमेंट दे दी और जो वैल्यू थी ना, जो एक्चुअल वैल्यू थी, उससे काफ़ी कम प्राइस में दे दी गई। यानी इसमें भी आप कह सकते हैं कि उन्होंने नेपोटिज्म किया। यार ये नेपोटिज्म हर जगह है, आईपीएल में नेपोटिज्म है, बॉलीवुड में नेपोटिज्म है। बात करता हूं मैं उसकी एक्चुअल वैल्यू और कम वैल्यू में कितना डिफरेंस था। दोस्तों, इस स्कैम की वजह से 1.76 लाख करोड़ का नुकसान सरकार को हुआ। जी हाँ, इतने कम दाम में उन्होंने इस स्पेक्ट्रम की अलॉटमेंट अपने सगे संबंधियों को, अपने जानकारों को दे दी और 1.76 लाख करोड़ का नुकसान देश ने झेला। 2010 में टेलीकॉम मिनिस्टर को रिजाइन करना पड़ा और कपिल सिब्बल को टेलीकॉम मिनिस्ट्री दे दी। 2011 में उन्हें अरेस्ट करके तिहाड़, तिहाड़ जेल में ठूस दिया गया। ठीक किया, छोटी रकम थोड़ी होती है यार, लगभग 2 लाख करोड़, 2 लाख करोड़, जीरो भी नहीं पता होंगे आपको। अब आप गूगल करोगे कि हाँ इसमें इतनी जीरो होती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। ये मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, मुझे जाकर फॉलो कीजिए Instagram पर, Twitter पर। Instagram पर मैं शॉर्ट कंटेंट डालता रहता हूँ, कोई भी न्यूज़ अपडेट्स होती हैं रील्स के थ्रू मैं आपको अपडेटेड रखता हूँ। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।